Hello friends, good morning to all of you. आज है एक अप्रैल 2020 और आज के सारे टॉप current affairs हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ map एंड एक्स्ट्रा जीएस के फैक्ट्स भी रिवीजन करते चलेंगे। जैसा कि आप सबको पता है, आज से नया मंथ शुरू है, तो नए मंथ के साथ एक नया रिजोल्यूशन लाइए अपने अंदर, एक नया प्रतिज्ञा लाइए कि हमें ये काम इस मंथ में हर हाल में पूरा कर लेना है, हमें ये अचीव कर लेना है। तो इससे जो है आपके लाइफ में एम में क्लैरिटी आएगी और आप ज़िंदगी में जो भी चाहें वो अचीव कर पाएंगे। ठीक है, तो I hope आप ज़रूर ये कर लिए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप इसकी PDF हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी download कर सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कल का आंसर जो था वो इंडिया था। अगर कल के current affairs आपने नहीं देखे हों जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थे तो उसे ज़रूर देखिए, क्योंकि वो जो है ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट है, ई पास के लिए प्रज्ञान ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ऑप्शन ए झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश और उड़ीसा। तो ई पास के लिए प्रज्ञान ऐप जो है वो लॉन्च किया है किसने? तो झारखंड ने। ये प्रज्ञान ऐप क्या है? देखिए, जैसे कि लॉकडाउन की वजह से हर शहर में आवागमन बंद हो गया है, तो झारखंड सरकार ने एक ई पास लॉन्च किया, क्योंकि वहाँ के जो इसेंशियल गुड्स एंड सर्विसेज हैं उसे प्रोवाइड किया जा सके इस पास के थ्रू। ठीक है, तो ये झारखंड के द्वारा किया गया। झारखंड के जो सीएम अभी बने उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है हेमंत सोरेन। ठीक है, और झारखंड की राजधानी रांची आपको पता ही है। और झारखंड और उड़ीसा ये सब किस लिए फेमस है? तो कोयला के उत्पादन के लिए अग्रणी राज्य है ये लोग। ठीक है, और, और भी आपको चीज़ें अगर बता दें तो माइका जिसे अभ्रक कहते हैं उसके भी उत्पादन में झारखंड जो है अग्रणी राज्य है। तो आपको ये सब पता होना चाहिए। ठीक है, झारखंड बिहार से कब अलग हुआ? तो ये सन 2000 में अलग हुआ है बिहार से, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अब उससे अगला बिहार है, तो बिहार का सारा स्पेशल फैक्ट्स आप देख लीजिए। बिहार राज्य जो है 15 साल से पुराने सरकारी वाहनों को बैन कर दिया है पॉल्यूशन की वजह से। साथ ही साथ बिहार का पहला महिला डाकघर जो है पटना में खोला गया है और देश का दूसरा डाक महिला डाकघर है ये। ठीक है, आपको पहला जो है नई दिल्ली में खोला गया था, तो ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन, नेक्स्ट जो पॉइंट है उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के जो है सीएम योगी आदित्यनाथ और आनंदीबेन पटेल यहाँ के गवर्नर हैं। और उत्तर प्रदेश सरकार ने सबसे पहले जो दिहाड़ी मजदूर हैं जिनको कोरोना की वजह से लॉस होगा उनको 1000 पेंशन देने का घोषणा किया था। साथ ही साथ बिहार के जो सीएम हैं उनका नाम है नीतीश कुमार और गवर्नर हैं फागू चौहान। अब आते हैं उड़ीसा। उड़ीसा के जो सीएम हैं नवीन पटनायक और गणेशी लाल वहाँ के गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं। अगर आपको अपडेटेड सीएम और गवर्नर की लिस्ट चाहिए तो मैं जल्द ही एक वीडियो लेके आऊँगा। तो उससे पहले कि आगे बढ़ें चलिए map देख लेते हैं। map के थ्रू अब हम लोग स्पेशल चीज़ों को देखेंगे। map पढ़ने से बेनिफिट क्या होगा, सबसे पहले ये देखिए, झारखंड और बिहार पहले एक था, तो अब यहाँ जो है map के थ्रू देखेंगे तो याद रहेगा। झारखंड का map छत्तीसगढ़ से, वेस्ट बंगाल से, बिहार से और उत्तर प्रदेश से लगता है। नेक्स्ट जो है ठीक है, और ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ बिहार का बॉर्डर और उत्तर प्रदेश का बॉर्डर और उत्तराखंड का बॉर्डर नेपाल से लगता है। और बात करें नॉर्थ ईस्ट के स्टेट की तो वेस्ट बंगाल जो है वो पूरी तरीके से एक इंटरनेशनल बाउंड्री बनाता है किसके साथ, तो ये है बांग्लादेश के साथ, और इसका छोटा सा हिस्सा लगता है नेपाल के साथ, जो दार्जिलिंग का इलाका है उसको। तो आपको ये ध्यान रखना है, यही एक ऐसा स्टेट है जो इधर से पूरे बांग्लादेश से और उधर नेपाल से। अब बात करते हैं सिक्किम, तो सिक्किम भी तीन इंटरनेशनल बाउंड्रीज पे लगा हुआ है, नेपाल, चाइना और भूटान। चाइना का तिब्बत रीजन, ठीक है, इसे चिकन नेक कहते हैं। और यही जो है इम्पोर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली इंडिया के लिए। आपको पता है भूटान हमारा मित्र देश है, नेपाल भी। और नेपाल से भारत की कई सारी नदियाँ आती हैं, उन नदियों का नाम देख लीजिए। कोसी नदी का उद्गम केंद्र जो है वो नेपाल ही है। घाघरा, ये सारी जो है यूपी की नदियाँ हैं, घाघरा और कोसी बिहार की नदी है। बिहार का शोक किसे कहते हैं, तो कोसी का कहते हैं। बंगाल का शोक किसे कहते हैं, तो ये दामोदर नदी को कहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स जरूर याद रखना चाहिए और इसी चैनल पे आपको ये सब मिलेगा। और नॉर्थ ईस्ट पे मैंने कल ही बताया था, तो आपने अगर नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसे देखते हैं। Rajcop citizen mobile app launched by which state? तो राजकॉप सिटीजन मोबाइल ऐप जो है वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो आपको सीधे यही ध्यान रखना है।
तो राजकॉप सिटीजन मोबाइल ऐप जो है वो राजस्थान के द्वारा लॉन्च हुआ है। और राजस्थान का आपको पता ही है, अशोक गहलोत यहाँ के सीएम हैं और कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर हैं। ठीक है, राजस्थान के बारे में सारे डिटेल फैक्ट्स हम लोग देख लेते हैं। रणथंभौर नेशनल पार्क कहाँ है? तो राजस्थान में है। ठीक है, केवलादेव घाना ये कहाँ है? राजस्थान में है। और एक क्वेश्चन आता है इंदिरा गांधी कनाल ये कहाँ है? तो ये राजस्थान में है। और बहुत सारे इंपॉर्टेंट फोर्ट्स जो हैं वो राजस्थान इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो राजाओं का एक तरीके से इलाका था, इसलिए आपको ये याद रखना चाहिए। सांभर झील, सांभर झील कहाँ है? क्वेश्चन में आया हुआ है, तो ये है राजस्थान में। तो इतने सारे फैक्ट्स आपको याद रखने चाहिए। अब बात करते हैं गुजरात के। गुजरात के जो सीएम है विजय रूपाणी, और वहाँ के गवर्नर का नाम आपको कमेंट करके मुझे बताना है। तो सबसे इम्पोर्टेंट गुजरात में जो है मरीन नेशनल पार्क है, वंसदा नेशनल पार्क है, ठीक है, और कौन सा गिर नेशनल पार्क है। ये सारे नेशनल पार्क जो है गुजरात में जिसे सवाल आए हुए हैं। मध्य प्रदेश में तो कई सारे नेशनल पार्क है, जैसे Kanha national park, Madhav national park, fossil national park, ठीक है, Pench national park, Sanjay Gandhi national park भी है। तो ये सारे नेशनल पार्क जो है इंपॉर्टेंट वो पूछे जाते हैं वो मध्य प्रदेश में। हरियाणा में कौन सा है? तो कालेसर नेशनल पार्क और सुल्तानपुर नेशनल पार्क। मैंने बताया था ट्रिक, काला सुल्तान इन हरियाणा। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है।
तमिलनाडु के नए 38 जो नया जिला है उसका नाम क्या है? Thirty eighth new district of Tamil Nadu, Kulasekarapattinam, Kaveri, Maliya Thul, Mayiladuthurai, Thoothukudi. तो बताइए, तीन जो है इसका राइट आंसर है। और ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि तमिलनाडु का ये अड़तीसवां ज़िला है और इसके अलावा बिहार में भी अड़तीस ज़िले हैं, आपको पता है। आपको ये कमेंट करके बताना है कि उत्तर प्रदेश में कितने ज़िले हैं टोटल। Then next जो है कुलशेखरपट्टिनम क्या है, तो ये इसरो का तीसरा लॉन्च पैड है। इसरो की स्थापना कब हुई थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। और इसके जो है विक्रम साराभाई के कंट्रीब्यूशन से ये इसकी स्थापना की गई थी। और आपको एक चीज़ बता दूं मैं, अभी इसके हेड जो है के सिवान, ये इसके हेड हैं। और कावेरी क्या है, तो अभी तमिलनाडु ने ही कावेरी को संरक्षित क्षेत्र घोषित किया था कुछ दिन पहले। थूथुकुडी हिल्स में जो है, थूथुकुडी हिल्स और थेनी डिस्ट्रिक्ट आपको याद होगा, ये किस लिए फेमस है यहाँ, क्योंकि ग्रेविटेशनल ऑब्जर्वेटरी बनाया गया है इंडिया का पहला। तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी चाहिए। कुलशेखरपट्टिनम तो मैंने बता दिया, अब इसरो के जो चीफ हैं उनका भी नाम बता दिया। अब आपको याद रखना चाहिए डीआरडीओ। तो डीआरडीओ के चीफ कौन है? जी सतीश रेड्डी, ठीक है। और बीएआर की भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, इसके चीफ कौन है? तो ये हैं अजीत मोहंती। तो ये सारे जो स्पेशल अपॉइंटमेंट होते हैं उन्हें याद जरूर रखिए। वैसे स्पेशल जो PDF है जो आपकी बन रही है उसमें सारे ये अपडेटेड रहेंगे और सभी तरीके अपॉइंटमेंट इंडेक्स जो भी हैं उसको एक जगह मैंने कलेक्ट किया है। वन लाइनर के अलावे वन लाइनर और एमसीक्यू दोनों टाइप उसमें क्वेश्चन रहेंगे। साथ ही साथ उसमें जो है आपको सारे इंडेक्स एक जगह टेबल वाइज दिए रहेंगे, तो आप उसको ज़रूर परचेज कीजिएगा क्योंकि वो एक से दो दिन में लॉन्च हो जाएगा दोस्तों। तो उससे आपका एक टाइम में टाइम बचते हुए रिवीजन हो जाएगा आराम से, ठीक है। और उसके अलावा daily current affairs देखिएगा, सारा रिवीजन होता चलेगा। अब देख लेते हैं साउथ इंडिया के कुछ स्टेट हम। ये है हमारा तमिलनाडु। तमिलनाडु में मैंने बताया था कल पुडुचेरी जो है तीन स्टेट में लगता है, तो तमिल आंध्र प्रदेश में यनम लगता है, पुदुचेरी और कराईकल तमिलनाडु में, और माहे जो है वो केरल में लगता है। तो तमिलनाडु की जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो क्या है, तो मैंने कल बताया था Guindy national park, Indira Gandhi national park, Mukurthi national park, Mannar national park, ये सब जो है तमिलनाडु के हैं। केरला के लिए मैंने क्या बताया था, केरला की सबसे लंबी नदी है भारत पूजा नदी, ठीक है। उसके बाद नदी कौन सा है, तो पेरियार नदी, और पेरियार नेशनल पार्क भी केरला में है, इससे सवाल आए हुए हैं। कर्नाटका में Bannerghatta national park, Ranganathittu national park, और, और कौन सा नेशनल पार्क है, तो बाकी नेशनल पार्क मैंने कल बताए थे, अगर आपको याद है तो मुझे अभी लाइव कमेंट कीजिए, ठीक है।
चलिए एक क्वेश्चन मैं आपके लिए देता हूँ, सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ है? इतने स्टेट में से कोई एक राइट आंसर है, आपको कमेंट करके बताना है। चलिए, मारिया थेरेसा जिनका अभी निधन हो गया है, किस देश की राजकुमारी थी जिनका निधन हो गया? तो बताइए इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा स्पेन की ये राजकुमारी थी। आपको जैसा पता है ब्रिटेन के जो पीएम हैं बोरिस जॉनसन कंजर्वेटिव पार्टी से अभी सेलेक्ट हुए थे, इलेक्ट हुए थे, उनको भी कोरोना हो चुका है। और ब्रिटेन की राजधानी कहाँ है? तो लंदन है। और यहाँ की पाउंड स्टर्लिंग करेंसी है। स्पेन मैड्रिड यूरो वहाँ की करेंसी है। नॉर्वे ओस्लो क्रोनर वहाँ की करेंसी है। फिनलैंड का हेलेंस्की क्रोन वहाँ की करेंसी है। फिनलैंड की जो पीएम है सना मारिन, वो दुनिया की सबसे युवा प्राइम मिनिस्टर बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मीन पाँच मिनट में कोरोना का पता लगाने के लिए किस टेस्ट, किस देश ने टेस्ट किट को लॉन्च किया? Which country has developed test kit to check in five minute corona, to check corona in five minutes. ठीक है, तो ये देश कौन सा है? अमेरिका, रूस, चीन या जापान? तो ये देश है, कौन सा देश है बताइए? ये है अमेरिका। आपको पता ही है अमेरिका ने वैक्सीन का भी ट्रायल शुरू कर दिया है। और मैंने कल क्या क्वेश्चन पूछा था जिसका ऊपर आंसर मैंने दिया है कि एंटीबॉडी ट्रायल दुनिया में पहले किसने शुरू किया है, तो वो कौन सा देश है? वो है इंडिया। वैक्सीन ट्रायल शुरू किया है अमेरिका ने। और सबसे ज़्यादा लोग जो है किस देश में मर रहे हैं, तो वो है इटली। इटली में डेली लगभग एक हज़ार लोग मर रहे हैं। बहुत बुरे हालात है, इसलिए प्लीज़ घर में रहें, क्योंकि ये संक्रमण अगर फैल गया थर्ड स्टेज में तो इसे रोकना मुश्किल ही हो जाता है। जितने लोग मरने होंगे वो मर जाएंगे, तो उससे बड़ा लॉस कुछ नहीं होगा। अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी और डॉलर वहाँ की करेंसी, रूस मास्को रूबल, चीन की है आपको पता ही है बीजिंग और युआन, जापान टोक्यो येन। ठीक है, और जापान आपको पता ही है, जापान से, जापान पे ही अमेरिका ने छः अगस्त और नौ अगस्त को एटम बम गिराया था। छः अगस्त को हिरोशिमा, नौ अगस्त को नागासाकी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में mobile hand wash station launch किया गया है? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो ये mobile hand wash station launch किया गया है कहाँ? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश का आपको पता है वाई एस जगन मोहन रेड्डी की सरकार है। और यहाँ के कुछ स्कीम्स जरूर याद रखिएगा। जिस गवर्नमेंट स्कीम के आगे वाई एस लगा हो मतलब वो आंध्र प्रदेश का है। साथ ही साथ एक बहुत ही फेमस स्कीम है रॉयत रायत बंधु, जो कि तेलंगाना का है। इसी के तर्ज पे जो दूसरा स्कीम चलाया गया था वो था रायतु, रायतु भरोसा स्कीम। तो ये है आंध्र प्रदेश का। रायतु बंधु जो है वो तेलंगाना का है। और अभी आंध्र प्रदेश किस लिए न्यूज़ में था? आंध्र प्रदेश की जो है अमरावती वो भारत की पच्चीसवीं हाई कोर्ट है। और यहाँ के पहले चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो ये बने हैं जे के माहेश्वरी। ठीक है, और आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ एक है दिशा एक्ट। दिशा एक्ट लागू, लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो ये आंध्र प्रदेश ही था। दिशा एक्ट क्या था? इसमें इक्कीस दिन के ट्रायल के अंदर किसी भी रेप के जो विक्टिम, जो कन्विक्ट होगा उसको सज़ा दे दी जाएगी इक्कीस दिन में ही ट्रायल पूरा करके, इन्वेस्टिगेशन और ट्रायल दोनों। तो ये बहुत बड़ी पहल है। तो ये शुरू किया गया था आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा ही।
किस बैंक ने 100 मिलियन यूएस डॉलर इन्वेस्ट करेगा इंडिया में? किस बैंक ने, which bank going to invest US hundred US hundred million US dollar? तो ये जो है कौन सा बैंक है बताइए? ये है एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसकी राजधानी कहाँ है? फिलीपींस की राजधानी मनीला में। और इसके जो अभी हेड हैं ये नए बने हैं, उनका नाम क्या है? मसात्सुगु असाकावा, मसात्सुगु असाकावा, ठीक है। अब बात करते हैं वर्ल्ड बैंक की। तो वर्ल्ड बैंक आपको पता है international bank for reconstruction and development. असल में इसके चार पार्ट हैं, लेकिन ये सबसे मुख्य है international bank for reconstruction and development. इसकी स्थापना हुई थी 1945 में और साथ ही साथ आईएमएफ की भी स्थापना हुई थी 1945 में। और एक एग्रीमेंट हुआ था जिसके बारे में बार बार सवाल पूछा जाता है। दो एग्रीमेंट आपको याद रखना है, Bretton Woods agreement. Bretton Woods agreement जो है इसके तहत वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की स्थापना हुई थी और सैन फ्रांसिस्को एग्रीमेंट के तहत यूएन की स्थापना हुई थी। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखना है। आईएमएफ के जो हेड हैं उनका नाम क्या है? तो क्रिस्टीना जॉर्जिवा। वर्ल्ड बैंक के जो तेरहवें प्रेसिडेंट अभी बने हैं उनका नाम है डेविड मलपास। आई होप आपकी रिवीजन बहुत ही अच्छी चल रही है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें। New development bank, new development bank 2014 में ब्रिक्स के मेंबर्स के द्वारा इसकी स्थापना हुई है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बीजिंग, ठीक है, बीजिंग में इसका हेडक्वार्टर है। और के वी कामत इसके पहले भारतीय प्रेसिडेंट पहले ही थे। तो किस बैंक ने व्हाट्सएप पर बैंकिंग की शुरुआत की है? तो ये बैंक है आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है। आईसीआईसीआई बैंक ने व्हाट्सएप पे लॉकडाउन में अपने कस्टमर्स के लिए ये सुविधा की शुरुआत की है, आपको ये याद रखना चाहिए। आरबीआई के किस डिप्यूटी गवर्नर की नियुक्ति फिर से कर दी गई है? तो ये है एमडी पात्रा, बीपी कानूनगो, विरल आचार्य, शक्तिकांता दास। तो इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बीपी कानूनगो। अब एमडी पात्रा को भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में इंक्लूड किया गया है, विरल आचार्य को गवर्नर, डिप्यूटी गवर्नर के रूप में अपॉइंट किया गया है। शक्तिकांता दास कौन है? तो ये पच्चीसवें हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं, ठीक है। Quarantine mobile app launched by which IIT? एक मोबाइल ऐप है, आप यहाँ देख सकते हैं, क्वारंटाइन, क्वारंटाइन मोबाइल ऐप जो है ये आईआईटी बॉम्बे के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। आईआईटी बॉम्बे, मद्रास, आईआईटी दिल्ली, इसमें राइट आंसर क्या होगा? और अभी आईआईटी गांधीनगर ने एक प्रोजेक्ट आइजैक लॉन्च किया था, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, ठीक है, तो आपको ये याद रखना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, सरकार ने स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए कितने का बीमा घोषणा किया है? चालीस लाख, पचास लाख, तीस लाख या पच्चीस लाख? तो जो भी इसका आंसर है, गवर्नमेंट ने ये घोषणा किया है कि जो भी front line, so salute to those doctor जो इस सर्विस में लगे हुए हैं और जो भी डॉक्टर हैं उसके लिए सरकार ने कितने लाख के अमाउंट की घोषणा की है बीमा की, तो आपको इसका कमेंट जरूर करके बताइएगा। Thank you so much for watching till the last. Bye bye, have a good day.